नमस्कार दोस्तों 6 मार्च 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन कौन सी न्यूज़ है। संडे है आज तो एडिटोरियल नहीं आएगा, थोड़ा लेट संडे को हो ही जाता है। ये जो पहली न्यूज़ है रशिया यूक्रेन क्राइसिस लाइव, जिसमें कि वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने नो फ्लाई जोन डिक्लेयर करने को बोला, रशियन ऑयल को खरीदने से मना किया वेस्ट को, नाटो को, इन सब चीजों को नाटो ने रिजेक्ट कर दिया है। इसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो बना के मैं सुबह अपलोड कर चुका हूं। मेरा लेटेस्ट वीडियो सेक्शन में जाके देखिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। यहां पे मैं आपके साथ कौन-कौन सी न्यूज के बारे में बात करूंगा, तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से दुनिया भर में फरवरी में जो फूड प्राइसेस हैं वो 20.7% बढ़े हैं, ये बताता है एफएओ का फूड प्राइस इंडेक्स। तो इस फूड प्राइस इंडेक्स के हिसाब से क्या-क्या हिसाब से महंगाई बढ़ रही है इसको देखेंगे, ठीक है। उसके बाद डीआरडीओ डिफेंस स्पेंडिंग के बारे में थोड़ी बहुत बात करेंगे। चाइना कितनी डिफेंस स्पेंडिंग कर रहा है इसके बारे में देखेंगे। चाइना ने अपनी मिलिट्री स्पेंडिंग टारगेट को 7.1% बढ़ाया है और जीडीपी की ग्रोथ टारगेट को रखा है 5.5%। फिर आईएमएफ ने इस यूक्रेन वॉर को लेकर एक वार्निंग दी है कि आगे आने वाले समय में चीजें खराब हो सकती हैं। Deepak dhar साहब नाम के एक फिजिसिस्ट हैं, इनको यहाँ पे एक इनाम दिया गया है, इस इनाम के बारे में बात करेंगे। फिजिक्स के फील्ड में आप कह सकते हो एक प्रकार का नोबेल प्राइज है ये। एक्सरसाइज वायु शक्ति को हमारी इंडियन एयरफोर्स ने अभी के लिए पोस्टपोन कर दिया है यूक्रेन क्राइसिस को लेके। कुछ इंडेंजर्ड टर्टल्स को सुंदरबंस में हमने रिलीज किया था। ये जो इंडेंजर्ड टर्टल्स है ये कई सौ किलोमीटर चल के इंटरनेशनल बॉर्डर्स पार करके बांग्लादेश के अंदर पहुंच चुके हैं। इस न्यूज को हम लोग देखेंगे। और अभी के लिए यूएई को एफएटीएफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में जोड़ दिया गया है, जहां पे पाकिस्तान पहले से। अभी कौन-कौन सी कंट्रीज वहां पे ग्रे लिस्ट में है इसके बारे में भी बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक आपने शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। आपके शेयर सब्सक्राइब करने से, लाइक करने से चैनल का एंगेजमेंट बढ़ता है, तो click as much like as you can. और अगर आपके पास कोई अलग से पॉइंट्स भी हैं तो कमेंट बॉक्स में नीचे बता सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। Telegram Group में आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। If possible for you friends please click the join button. चलिए मीनिंग देखते हैं। फेस्टर, फेस्टर का मतलब क्या होता है? किसी चीज का और बुरा हो जाना बीतते समय के साथ। जैसे फॉर एग्जांपल आपको घाव लगा, आपने उस घाव का इलाज नहीं कराया तो वो और एक्सेकरबेट हो रहा है, ठीक नहीं हो रहा है। तो टाइम बीतते टाइम के साथ चीजों का वर्स हो जाना, इसको आप बोलते हो फेस्टर, ठीक है। तो इसको सेंटेंस में कैसे इस्तेमाल किया जाएगा? His wounds festered for days before he got medical attention, मतलब अटेंशन मिलने से पहले जो घाव उसको हुआ था वो और खराब हो गया। फिर his feeling of resentment have festered for years, festered मतलब और बढ़ती जा रही है, समय के साथ साथ चीज और बुरी होती जा रही है, एग्रीवेट होती जा रही है, इसको आप बोलते हो फेस्टर। चलिए पहली न्यूज देखते हैं। Ukraine calls for more NATO help. वैसे ये मैं डिस्कस कर चुका हूं तो मैं यहां पे डिस्कस नहीं कर रहा हूं।
IMF warns of serious global impact. देखिए, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने यहाँ पे सीरियस तरीके से वार्निंग दी है कि यूक्रेन क्राइसिस अगर नहीं रुकी, अभी के लिए ये रशिया यूक्रेन का वॉर अगर नहीं रुका तो आगे आने वाले समय में इसके ग्लोबल इकोनॉमिक इंपैक्ट्स बहुत सीरियस और कैटास्ट्रॉफिक हो सकते हैं। ऑलरेडी अगर आप देखो तो इकोनॉमी दुनिया भर की सही नहीं चल रही थी। कोविड पैंडेमिक के चलते दुनिया भर की इकोनॉमी नीचे आई और अब तो रशिया यूक्रेन वॉर हो गया। इस रशिया यूक्रेन वॉर के चलते दुनिया भर की सप्लाई लाइंस में एनर्जी के प्राइसेस, कमोडिटी के प्राइसेस बढ़ चुके हैं। तेल का दाम 120 डॉलर पर बैरल पहुँच चुका है। तो इतना इन्फ्लेशनरी हाइक बहुत सारी कंट्रीज इस समय पे नहीं टेकअप कर पाएँगी। ये जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, भले ही रशिया यूक्रेन में तो सीधे सीधे वॉर चल रहा है, पूरी दुनिया को इफेक्ट करेगा। तो इकोनॉमिक डैमेज बहुत बड़ा होने वाला है अगर सही समय पे इस वॉर को नहीं रोका गया। क्योंकि देखिए, बहुत सारी ऐसी यूरोपियन कंट्रीज हैं, इंडिया हो गया, यूएस हो गया, इनकी कंपनीज के रशिया में भी ट्रेड लिंक्स हैं। तो ये जो ट्रेड लिंक्स हैं वो कहीं ना कहीं नॉर्मल ऑपरेशंस को इफेक्ट करेंगे। बड़ी बड़ी ऑयल कंपनीज, केमिकल की कंपनीज, जैसे कि फॉर एग्जांपल यूरोपियन कंपनी हो गई, जीई मोटर्स हो गई, एक केमिकल कंपनी है जर्मन, बीएएसएफ हो गई, इस प्रकार की कंपनीज के ऑलरेडी जो ऑपरेशंस है रशिया के अंदर वो बहुत हद तक इंपैक्ट हो चुके हैं। यूरोपियन और यूएस सैंक्शंस इन कंपनीज के ऊपर लग जाएँगे अगर ये रशियन रशियन बिजनेसेस को आगे टेकअप करती हैं। तो इसीलिए यहाँ पे हालात इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा खराब हो रहे हैं। इस कॉन्फ्लिक्ट को सही समय पे रोकना बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो मैसिव इन्फ्लेशन होगा और मैसिव अनएम्प्लॉयमेंट भी यहाँ पे हो सकता है। फूड फ्यूल के दाम यहाँ पे बढ़ने वाले हैं, इफेक्ट आम आदमी के ऊपर आएगा। यूक्रेन के ऊपर तो देखो इकोनॉमिक डैमेज हुआ ही है, रशिया के ऊपर भी इकोनॉमिक डैमेज हुआ है, लेकिन उसके साथ साथ आसपास और पूरी ग्लोबल इकोनॉमी पे इसका इंपैक्ट आएगा। इनफैक्ट यूक्रेन के साथ बॉर्डर लगाने वाली जो कंट्री है मोल्दोवा, मोल्दोवा तो अभी ही आईएमएफ से मदद मांग रहा है, सपोर्ट मांग रहा है, अपने इंटरनेशनल रिजर्व्स में ऑगमेंटेशन मांग रहा है। तो अभी से इस क्राइसिस के इकोनॉमिक इंपैक्ट दिखने लगे हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में बात करें तो ये कंसीव हुआ था जुलाई 1944 में at the United Nations Bretton Woods conference. ठीक है भाई, तो तब ये बना था overall New Hampshire United States में। 44 कंट्रीज की प्रेजेंस में बना गया था। इकोनॉमिक कोऑपरेशन के लिए यहाँ पे बात हुई थी। ग्रेट डिप्रेशन 1930s जैसा कोई इवेंट फिर से ना हो जाए। देखिए ग्रेट डिप्रेशन 1930 क्यों आया? हर कंट्री अपनी करेंसी डिवैल्यू कर रही थी, क्योंकि जब आप अपनी करेंसी डिवैल्यू करते हो तो आप अपने एक्सपोर्ट्स बढ़ा लेते हो। तो इस प्रकार की डिवैल्यूएशन ना हो, प्रॉपर तरीके से इंटरनेशनल इकोनॉमिक कोऑपरेशन हो, इसलिए आईएमएफ को यहां पे बताया गया था। Stability of international monetary system is the primary mission of International Monetary Fund. ठीक है भाई, क्राइसिस को रोकना, कंट्रीज की पॉलिसीज को कुछ इस प्रकार से इंप्लीमेंट करना कि नेशनल, रीजनल, ग्लोबल इकोनॉमिक और फाइनेंशियल डेवलपमेंट एक दूसरे के साथ सिंक्रोनाइज रहें और सही सही समय पे चीजें सही तरीके से सॉर्ट आउट हो जाएं। जैसे कि जब balance of payment crisis India में भी आई थी 1990s में, तब आईएमएफ ने हमारी मदद की थी। IMF world economic outlook report release करता है।
पीरियोडिक असेसमेंट्स के लिए। फिर ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट भी ये रिलीज करता है, फिस्कल मॉनिटर नाम की रिपोर्ट रिलीज करता है, external sector sector external sector report इसकी आती है। तो मतलब fiscal monitor, global financial stability report, world economic outlook, इसके थ्रू आईएमएफ इंटरनेशनल स्टेबिलिटी के बारे में बताता है, जिस पेपर टू के रिस्पेक्ट में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट है DRDO developed monolithic microwave integrated circuits. अब ये जो मोनोलिथिक माइक्रोवेव इंटीग्रेटेड सर्किट्स जिनको डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है, ये EOS O four, EOS zero four satellite पे थे, जो कि 14 फरवरी को लॉन्च की गई थी इसरो के द्वारा। ठीक है, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि मोनोलिथिक माइक्रोवेव इंटीग्रेटेड सर्किट्स हैं क्या। माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसी पे ये सर्किट्स ऑपरेट करते हैं, मतलब 300 मेगाहर्ट्ज से लेकर 300 गीगाहर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी पे ये ऑपरेट कर सकते हैं। बहुत छोटे होते हैं साइज में, और खास बात यह कि इंडिया के अंदर इनको लार्ज स्केल पे बनाने की जो टेक्नोलॉजी है वो अंडर प्रोसेस है। वैसे हम कुछ बना भी चुके हैं और हायर लेवल्स के जो इंटीग्रेटेड सर्किट्स है उसकी बनाने, उसकी टेक्नोलॉजी को बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं अभी। और इंटीग्रेटेड सर्किट्स जो चिप्स होती है ना, वो ऑलमोस्ट हर चीज में लगती हैं। अगर अभी से आप 10-15 साल पहले चले जाओ तो एक चीज आती थी वॉकमैन करके, वॉकमैन में भी इंटीग्रेटेड चिप्स लगते थे। आज की डेट में आपके फोन में भी इंटीग्रेटेड चिप्स हैं, आपके लैपटॉप में, आपके रेफ्रिजरेटर में, आसपास जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आपको दिख रहे हैं सब में इंटीग्रेटेड चिप्स हैं। हाँ, इंटीग्रेटेड चिप्स की स्पेसिफिकेशन, कितना पावरफुल सिस्टम में वो लगेगा, ये चीजें अलग-अलग हैं। इसलिए आप कह सकते हो कि इंटीग्रेटेड चिप्स के जो एप्लीकेशन है वो बहुत डाइवर्स है, और सैटेलाइट्स में भी इंटीग्रेटेड चिप्स लगाए जाते हैं। तो ये जो इंटीग्रेटेड चिप्स हैं जिनको यहाँ पे बोला गया है M M I C, monolithic microwave integrated chips, इसको E O S zero four satellite का जो अभी लॉन्च हुआ था 14 फरवरी को, उसमें इस्तेमाल किया गया था। पहले इंडिया ने भेजी थी राइसेट वन सैटेलाइट, राइसेट वन सैटेलाइट के बाद इंडिया ने भेजी E O S zero four satellite, ठीक है ना। E O S zero four satellite के साथ साथ I N S two T D और इंस्पायर सैट वन सैटेलाइट भी भेजी गई थी। ये E O S zero four satellite P S L V C fifty two launch vehicle के थ्रू भेजी गई थी 14 फरवरी 2022 को, और इसके अंदर भारत सरकार की डीआरडीओ द्वारा इंडिजीनियसली डेवलप्ड MMIC लगाए गए थे। तो साइंस एंड टेक के फील्ड में डेफिनेटली ये इंडिया के लिए एक अचीवमेंट है। हाई फ्रीक्वेंसी एप्लीकेशंस में स्मॉल साइज के MMIC हम लोग रीजनेबल कॉस्ट पे बना सकते हैं। ये मिक्सिंग करते हैं माइक्रोवेव्स की, पावर और लो नॉइस एम्पलीफिकेशन करते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी पे स्विचिंग, स्विचिंग करना। गैलियम आर्सेनाइड के वैसे तो ये बने होते हैं, लेकिन आज की डेट में सिलिकॉन टेक्नोलॉजी के आधार पर भी इनको बनाया जा रहा है। और खास बात यह कि हमारे पास, मतलब इंडिया के पास, डीआरडीओ के पास ये टेक्नोलॉजी है कि हम ओवरऑल इनको बना सकते हैं।
और खास बात यह कि आप बोलोगे सर ठीक है ये सब हम मना सकते हैं, लेकिन हम अभी इसको क्यों डिस्कस कर रहे हैं? सैटेलाइट तो 14 फरवरी 2022 हो गया था, आज 6 मार्च है। तो हम इसको अभी इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि देखिए 4 मार्च 2022 को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अनाउंस किया है कि ये जो MMIC है, मोनोलिथिक माइक्रोवेव इंटीग्रेटेड सर्किट्स हैं, जो कि इंडिजीनियसली डीआरडीओ ने बनाए हैं, उनको हमने इम्बाइब किया है EOS O four zero four satellite में। तो ये डिक्लेरेशन आया है ऑफिशियली मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से, इसलिए डेफिनेटली ये न्यूज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो इंटीग्रेटेड चिप्स को बनाने में हम एक स्टेप फॉरवर्ड ले चुके हैं, ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट के रिस्पेक्ट में हम इस न्यूज को टेकअप कर रहे हैं। GS paper 3 science and technology में न्यूज डेफिनेटली आपके काम आएगी। फिर यूएई को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में रखा गया है, ठीक है भाई, ये न्यूज है। वैसे मैं बता दूँ एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में बहुत सी कंट्रीज हैं इस समय पे। कौन कौन सी, देखिए ब्लैक लिस्ट में कौन सी कंट्रीज, ब्लैक लिस्ट में दो कंट्रीज हैं as of 2 March 2021, North Korea और ईरान। एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में बहुत सी कंट्रीज है, Albania, Barbados, Burkina Faso, Cambodia, Cayman Island, Jamaica, Jordan, Haiti, Malta, Mali, Morocco, Myanmar, Nicaragua, Pakistan, Panama, Philippines, Senegal, South Sudan, Syria, Turkey, Uganda, UAE, Yemen और जिम्बाब्वे। ये सब टर्की, ये सब एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में है। न्यूज स्पेसिफिकली यहाँ पे इस कंटेक्स्ट में डिस्कस की जा रही है कि Paris based financial action task force ने यूएई को भी यहाँ पे ग्रे लिस्ट में रखा है। रीजन क्या है? रीजन ये है कि यूएई के जो फाइनेंशियल मैकेनिज्म है उसके हिसाब से ऐसा बताया जा रहा है कि अभी भी यूएई के फाइनेंशियल मैकेनिज्म में कुछ ऐसे लूप होल्स हैं जिसके चलते मनी लॉन्ड्रिंग, टेररिस्ट फाइनेंसिंग जैसी चीजों को यूएई के ऑफिशियल नेटवर्क्स मतलब ऑफिशियल फाइनेंशियल सिस्टम के थ्रू किया जा सकता है। देखिए 3 मेंबर्स हैं एफएटीएफ के जिन्होंने एक्सप्रेस किया है कि यूएई ने अभी भी रिव्यू प्रोसेस ठीक तरीके से नहीं किया है, अभी भी ओवरऑल कुछ ऐसे मैकेनिज्म है, फाइनेंशियल मैकेनिज्म है यूएई के फंक्शनिंग में जिनको मनी लॉन्ड्रिंग के लिए और टेररिस्ट फाइनेंसिंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और मैं आपको बता दूँ यूएई एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल सेंटर है, तो इसको ग्रे लिस्ट में लाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। एफएटीएफ में 39 मेंबर्स हैं, ये 39 मेंबर्स वोटिंग करके डिसाइड करते हैं कि भाई किसने एफएटीएफ की सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा किया, किसने पूरा नहीं किया। अगर मान लो अगर आप किसी को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में रख देते हो, देखिए ब्लैक लिस्ट में अगर आपको रख दिया गया तो आप बहुत प्रॉब्लम में आ जाओगे इस समय पे North Korea, Iran black list में। लेकिन अगर किसी को ग्रे लिस्ट में रखा गया है तो ग्रे लिस्ट में रखने का मतलब ये नहीं है कि अलग से कुछ सैंक्शंस लगाए गए हैं उस कंट्री के ऊपर। ग्रे लिस्ट में रखने का मतलब ये है कि ओवरऑल उस कंट्री की जो रेगुलेटरी आर्किटेक्चर है उसको रिलायबल नहीं माना गया है, और जो अलग-अलग कंट्रीज है दुनिया भर की वो ओवरऑल अपने फाइनेंशियल मैकेनिज्म में, अपने फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस में ग्रे लिस्ट वाली कंट्रीज के साथ थोड़े अलर्ट रहें, ये यहाँ पे बताया जाता है।
एफएटीएफ एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बनाया गया था for setting standards and promoting effective implementation of legal, regulatory and operational measures, जिससे मनी लॉन्ड्रिंग को रोका जा सके, टेररिस्ट फाइनेंसिंग को रोका जा सके। 1990, 1989 की जी सेवन समिट में एफएटीएफ को बनाया गया था। ठीक है भाई, एज ऑफ मार्च 2022 अगर आपके ऊपर ग्रे लिस्ट है तो मतलब आप ग्रे लिस्ट में हो तो आपके ऊपर इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग हो रही है। किस चीज की मॉनिटरिंग हो रही है कि आपके फाइनेंशियल सिस्टम में किसी प्रकार की मनी लॉन्ड्रिंग, टेररिस्ट फाइनेंसिंग या प्रोलिफरेशन फाइनेंसिंग तो नहीं हो रही है। तो अगर आप इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग के अंदर हो तो आपके ऊपर एज सच कोई सैंक्शंस नहीं लगाए गए हैं, लेकिन इसका मतलब यह है कि आप एफएटीएफ के साथ कोऑर्डिनेट करके एक एग्रीड टाइम फ्रेम के अंदर एफएटीएफ की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने की कोशिश करोगे, जिससे आप जल्दी से जल्दी ग्रे लिस्ट के बाहर निकल जाओ। और इसमें एफएटीएफ और एफएटीएफ स्टाइल जो रीजनल बॉडीज होती हैं, जिसको आप एफएसआरबी भी बोलते हो, वो भी यहाँ पे आपकी मदद करती है कि ठीक है भाई आप अपने फाइनेंशियल सिस्टम को ठीक करो ताकि आप एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकल जाओ। एक प्रॉपर टाइम फ्रेम में आपको ऐसा करना पड़ता है। पाकिस्तान को भी टाइम फ्रेम दिया गया था, हालांकि ये टाइम फ्रेम कई सालों से एक्सटेंड हो रहा है, पाकिस्तान अपने कमिटमेंट्स को पूरा नहीं कर रहा है। तो ड्यू डिलिजेंस के आधार पर ओवरऑल एक कंट्री को एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट या ग्रे लिस्ट में डाला जाता है। अगर उनको ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट से निकालना है तो majority of the members of FATF जब वोट करेंगे कि हाँ भाई इस पर्टिकुलर कंट्री को ग्रे लिस्ट से निकाल दो तो निकाला जाएगा। पाकिस्तान को अभी के लिए ग्रे लिस्ट में रखा गया है, यूएई को भी ग्रे लिस्ट में जोड़ दिया गया है। कौन कौन सी और कंट्रीज ग्रे लिस्ट में है ये मैं आपको पहले ही वीडियो की शुरुआत में, मतलब इस टॉपिक की शुरुआत में बता चुका हूँ। GS paper two international institutions में न्यूज आपको काम आएगी। फिर नेक्स्ट न्यूज है भाई endangered turtle, northern river terrapin. ये एक टर्टल है, इंडियन सुंदरबंस में पहले ये पाया जाता था, लेकिन बाद में क्रिटिकली इंडेंजर्ड बोला गया। ये जो नॉर्दर्न रिवर टेरापिन है, इंग्लिश नेम है, इसको आप Batagur baska भी बोलते हो। तो Batagur baska ये एक critically endangered fresh water turtle था जिसको सिस्टमैटिक तरीके से कंजर्व किया गया है। यहां पे आपको एक टर्टल नजर आ रहा है, नॉर्दर्न रिवर टेरापिन। तीन तरीके के टर्टल्स नजर आ रहे हैं। एक तो एक हफ्ते का टर्टल सबसे ऊपर आपको छोटा सा बिल्कुल नजर आ रहा है, सिर्फ एक हफ्ते बड़ा है ये। दूसरा एक साल बड़ा टर्टल, तीसरा दो साल बड़ा टर्टल। तो ये टर्टल्स एक हफ्ते बाद, एक साल बाद, दो साल बाद के बड़े बड़े दिखते हैं, वो आपको यहाँ फोटो में नजर आ रहा है। इसको आप बोलते हो नॉर्दर्न रिवर टेरापिन Batagur baska. एक प्रकार की स्पेशीज है रिवरीन टर्टल की, साउथ ईस्ट एशिया में पाई जाती है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है international union for conservation of nature के हिसाब से। ठीक है, एशिया के लार्जेस्ट फ्रेश वाटर और ब्रैक वाटर टर्टल्स हैं। लेंथ है इनकी 60 सेंटीमीटर तक की और वेट इनका 18 केजी तक चला जाता है फुल्ली ग्रोन इंडिविजुअल का। ठीक है भाई, अब क्या हुआ कि 15 साल पहले ये जो फॉरेस्ट ऑफिसर्स थे जब ये सुंदरबंस में खोज वगैरह कर रहे थे तब इनको लगा कि यार ये जो फ्रेश वाटर टर्टल है नॉर्दर्न रिवर टेरापिन, ये सर्वाइव नहीं कर पा रहा है, ये खत्म हो रहा है। तो 2008 में एक ज्वाइंट एक्सप्लोरेशन किया गया स्वैम्स का, मैनग्रोव्स का और टाइडल क्रीक्स का। कहां पे? सुंदरबंस में। यहाँ दो ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व थे, एक तो टर्टल सर्वाइवल अलायंस और दूसरा सुंदरबन टाइगर रिजर्व। इनको पता चला कि भाई सुंदरबंस में केवल 8 मेल्स हैं, 3 फीमेल्स हैं और एक जुवेनाइल है सांजनी खेली इंटरप्रिटेशन सेंटर में।
तो भैया पिछले चौदह सालों में ऑब्वियसली बात है आईयूसीएन रेड लिस्ट की लिस्ट पे आ गया ये नॉर्दर्न रिवर टेरापिन तो उसके बाद से सिस्टमैटिक तरीके से इस स्पेशी को कंजर्व करने की कोशिश की गई। कई सालों से इनको कंजर्व किया गया और अभी रिसेंटली 19 जनवरी 2022 को 10 एडल्ट्स ऑफ Batagur baska को वाइल्ड में छोड़ दिया गया टीएसए और एसटीआर के द्वारा। अब आप बोलोगे सर ये टीएसए क्या है? तो ये है टर्टल सर्वाइवल अलायंस और एसटीआर है सुंदरबन टाइगर रिजर्व। तो इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने पिछले 9 साल तक कुछ टर्टल्स को पाला और पालने के बाद उनको वाइल्ड लाइफ में छोड़ा और उनके अंदर जीपीएस ट्रांसमीटर्स लगाए। और ये जीपीएस ट्रांसमीटर्स ये बता रहे हैं कि कई सौ किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करके कुछ टर्टल्स बांग्लादेश के अंदर घुस गए हैं। एक टर्टल तो सिग्नल एमिट कर रहा है और ऐसा बताया जा रहा है कि वो 400 किलोमीटर ट्रेवल कर चुका है और बांग्लादेश के अंदर जा चुका है। ठीक है, जिन 10 लोगों में ट्रांसमीटर लगाए गए थे, जिन 10 टर्टल्स में से, उनमें से 6 में से सिग्नल आ रहे हैं, 4 अभी भी इंडिया के अंदर हैं, 2 अभी के लिए बांग्लादेश के अंदर हैं। कुछ लोग साउदर्न वाटर इकोसिस्टम में चले गए सुंदरबंस के अंदर। ओके, तो इस प्रकार के कंजर्वेशन प्रोग्राम्स करके मोस्ट प्रॉब्ली हम लोग लॉन्ग टर्म में इस टर्टल की आबादी को प्रिजर्व कर सकते हैं। जीएस पेपर थी बायोडाइवर्सिटी और कंजर्वेशन में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है global food prices jumped 20.7% to hit record high. तो भैया यूएन फूड एजेंसी एफएओ के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बताया गया है कि वेजिटेबल ऑयल और डेयरी प्रोडक्ट्स में दाम बढ़ने की वजह से जो वर्ल्ड फूड प्राइसेस हैं वो फरवरी में 20.7% बढ़े हैं। यानी फरवरी 2022 के दाम फरवरी 2021 के कंपैरिजन में 20.7% ज्यादा है। एफएओ का जो फूड प्राइस इंडेक्स है वो दुनिया भर की ग्लोबली ट्रेडेड फूड कमोडिटीज के दामों को मेजर करता है। ये फिगर अगर आप देखो तो 135.4 था जनवरी में और आप कह सकते हो फरवरी में था ये 140.7। और ये जो इंटरनेशनली फूड के दाम बढ़ रहे हैं, इसके बढ़ने के चलते जो गरीब इकोनॉमीज हैं और वहां के जो गरीब लोग हैं इनके ऊपर सबसे ज्यादा इंपैक्ट आएगा। पुअर पॉपुलेशन यहाँ पे सबसे ज्यादा सफर करने वाली है। क्रॉप की कंडीशंस भी हिली हुई है ग्लोबल वार्मिंग के चलते, एक्सपोर्ट अवेलेबिलिटी कम हो रही है, सप्लाई चेन टूटी हुई है। और देखिए यहाँ पे जो फूड इन्फ्लेशन है वो सिर्फ एक्सपोर्ट प्रॉपर तरीके से नहीं हो रहा है या ग्लोबल वार्मिंग हो रही है इसकी वजह से नहीं बढ़े हुए हैं। Agriculture sector, energy sector, fertiliser sector, feed sector, feed मतलब जो जानवरों को गाय भैंसों को खिलाया जाता है, इन सब सेक्टर्स में दाम बढ़ने की वजह से ओवरऑल फाइनल प्रोडक्ट जो मार्केट में पहुंचता है एग्रीकल्चर का, उसका भी दाम हमको बढ़ा हुआ दिखता है। तो फाइनल फूड प्रोडक्ट्स के प्राइस बढ़ने की बहुत सी वजह है। और जब फाइनल फूड प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ते हैं तो जो भी फूड प्रोड्यूसर्स हैं, फूड डिस्ट्रीब्यूशन और प्रोडक्शन में जो कंपनीज हैं, वो ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करती इस फील्ड में, क्योंकि उनको लगता है कि यार दाम ऑलरेडी बढ़ रहे हैं तो महंगी चीजें हम ज्यादा बेचेंगे तो लोग खरीदेंगे नहीं, तो इससे हमारे प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाएंगे। और जब प्रॉफिट मार्जिन इन बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स कम होने लगते हैं तो ये पैसा इन्वेस्ट नहीं करते उसमें ज्यादा। और खास बात यह है कि रशिया यूक्रेन वाला ये जो वॉर है वो 24 फरवरी को शुरू हुआ था और ये जो फूड प्राइसेस हैं वो रशिया यूक्रेन वॉर के पहले के सिनारियों को दर्शा रहे हैं। तो अब तो हालात बहुत ज्यादा खराब हैं।
ऊपर से रशिया यूक्रेन की बात करो तो रशिया और यूक्रेन दोनों ही वीट के बहुत बड़े एक्सपोर्टर्स थे। जी हाँ, अगर आप देखो तो बहुत सी चीजों के दाम इस वॉर के बाद बढ़े हैं। फरवरी में जनवरी के कंपैरिजन में वेजिटेबल ऑयल इंडेक्स साढ़े आठ परसेंट बढ़ा है। उसका रीजन ये बताया जा रहा है कि यूक्रेन और रशिया जो सनफ्लावर ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं, दुनिया में जितना भी सनफ्लावर ऑयल एक्सपोर्ट होता है उसका 80% एक्सपोर्ट होता है यूक्रेन रशिया से, वो ऑब्वियस सी बात है बंद हो गया। तो वीट हो गया, मेज हो गया, सनफ्लावर ऑयल हो गया, ये सब ब्लैक सी पोर्ट से निकलते हैं रशिया और यूक्रेन से एक्सपोर्ट होते हैं और यहाँ पे चल रही है जंग। सीरियल प्राइस फरवरी में जनवरी के कंपैरिजन में 3% बढ़ गया, मेज प्राइसेस 5.1% बढ़ गए, वीट के प्राइसेस 2.1% बढ़ गए हैं, डेयरी के प्राइसेस 6.4% बढ़ गए हैं, मीट के प्राइसेस 1.1% बढ़ गए हैं। तो कहीं ना कहीं ये इंक्रीमेंट ओवरऑल पुअर लोगों के लिए अच्छा नहीं है। केवल एक फूड कमोडिटी के दाम घटे हैं, वो है चीनी, शुगर के। क्योंकि इंडिया और थाईलैंड में चीनी की बम्पर पैदावार होने वाली है तो इंटरनेशनल मार्केट्स में चीनी की कोई कमी नहीं होगी, इसलिए इसके दाम यहाँ पे कम हुए हैं। जो ग्लोबल वीट प्रोडक्शन है 2022 में वो बढ़ेगा, 2021 में था वो 775.4 मिलियन टन्स और 2022 में वो हो जाएगा 790 मिलियन टन्स। क्योंकि कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स और एशिया में बम्पर खेती हुई है तो ठीक-ठाक प्रोडक्शन होने वाला है। अर्जेंटीना और ब्राजील में 2022 में मेज का आउटपुट्स, मक्के का पैदावार बढ़ेगी। ब्राजील में अकेले को 112 मिलियन टन्स मक्के की पैदावार होने के चांसेस हैं। तो ओवरऑल ठीक है, अच्छी बातें हैं, बट इस यूक्रेन रशिया वॉर के चलते जो इंटरनेशनल फूड कमोडिटी के प्राइसेस, इसके ऊपर बहुत तगड़ा इंपैक्ट आ सकता है। फरवरी के रिस्पेक्ट में जब मार्च का डाटा बाहर निकल के आएगा, हो सकता है फूड प्राइसिंग के इंडिकेटर्स और बिगड़ चुके हों। जीएस पेपर थी, वर्ल्ड इकोनॉमी में न्यूज काम को न्यूज काम आएगी। फिर अगली न्यूज है एक्स वायु शक्ति 2022। देखिए ये जो वायु शक्ति नाम की एक्सरसाइज होती है इंडिया की, इंडियन एयरफोर्स की, इसको अभी के लिए पोस्टपोन कर दिया गया। 7 मार्च को शुरू होनी थी राजस्थान के पोखरण रेंजेस में, बट इस यूक्रेन के वॉर के चलते इसको पोस्टपोन कर दिया गया। साथ साथ जो बाई एनुअल डेफ एक्सपो होता है गुजरात में, नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ बाई एनुअल ट्राई एनुअल का क्या मतलब होता है, मैं कई बार आपको बता चुका हूं। तो ये जो बाई एनुअल डेफ एक्सपो होना था गुजरात में, इसको भी अभी के लिए यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया गया, क्योंकि यूक्रेन और रशिया मेजर पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज थी, ये पार्टिसिपेट करेंगे नहीं। उसके साथ साथ आसपास की कंट्रीज भी रशिया यूक्रेन वॉर में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हैं, तो पार्टिसिपेशन डेफ एक्सपो में बहुत कम होने वाला है। तो भारत सरकार को लगा कि एक काम करो, अभी के लिए इसको पोस्टपोन ही कर दो। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पे। ऐसा देखा जा रहा था कि ये जो डेफ एक्सपो और ये जो वायु शक्ति एक्सरसाइज है, इसमें आईएएफ की तगड़ी इन्वेंट्री इस्तेमाल होनी थी। Russian Sukhoi M thirty one, M MiG twenty nine, फिर रफाल फ्रांस के, मिराज 2000, यूएस के सी वन थर्टी और C seventeen transport aircraft, Apache attack helicopters, A H sixty four E, C H forty seven F, Chinook heavy lift helicopters, ये सब कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट होने वाले थे। पिछली बार जो वायु शक्ति एक्सरसाइज हुई थी वो हुई थी फरवरी 2019 में, इस बार होनी थी मार्च 2022 में, जो कि नहीं हुई है। ट्राइएनियल मतलब आप समझ गए होंगे 3 साल में एक बार। जीएस पेपर थ्री डिफेंस में नीचे आपको काम आएगी। अगली न्यूज है, Deepak dhar और जॉन जे हॉपफील्ड को मिला है बोल्ट्समैन मेडल।
देखिए, Deepak dhar साहब एक फिजिसिस्ट है। कहां पे काम करते हैं? Indian Institute of Science Education and Research Pune में। इनको बोल्ट्जमैन मेडल दिया गया है। इसको अवार्ड कौन करता है? बोल्ट्जमैन मेडल को Commission on Statistical Physics C three of the International Union of Pure and Applied Physics. ये पहले इंडियन है जिनको ये अवार्ड मिला है। इस अवार्ड को इनिशिएट किया गया था 1975 में। पहले इंडियन है Deepak dhar साहब जिसको ये पर्टिकुलर बोल्ट्जमैन अवार्ड दिया गया है। इनके साथ साथ इस साल ये award American scientist John J Hopfield को भी मिला है, जिन्होंने एसोसिएटिव न्यूरल नेटवर्क बनाया है। एसोसिएटिव न्यूरल नेटवर्क क्या है? तो it is an ensemble based method inspired by function and structure of neural network correlation. Brains के अंदर जो हमारे न्यूरल नेटवर्क बना हुआ है, वो न्यूरल नेटवर्क किस प्रकार से काम करता है, एक फंक्शन कैसे दूसरे फंक्शन को स्टिमुलेट करता है, इसके ऊपर बड़ा तगड़ी थ्योरी दी है एसोसिएटिव न्यूरल नेटवर्क की। इसके लिए American scientist John J Hopfield को मिला है ये बोल्ट्जमैन अवार्ड। और हमारे धर साहब को क्यों मिला है? तो धर साहब भैया पहले Tata Institute of Fundamental Research में थे। यहां पे इन्होंने स्टैटिस्टिकल फील्ड, स्टैटिस्टिकल फिजिक्स के फील्ड में बहुत काम किया है। सेल्फ ऑर्गेनाइज्ड क्रिटिकलिटी मॉडल्स के ऊपर एग्जैक्ट सॉल्यूशंस ढूंढे हैं, इंटरफेशियल ग्रोथ के ऊपर काम किया है, universal long time relaxation in disordered magnetic system के ऊपर काम किया है, परकोलेशन और क्लस्टर काउंटिंग प्रोग्राम्स के ऊपर एग्जैक्ट सॉल्यूशंस ढूंढे हैं और spectral definition, spectral dimension of fractals की डेफिनेशन दी है। मैं बता दूं ये बहुत टेक्निकल टर्म्स है, आपको नहीं समझ में आए होंगे क्योंकि मुझे भी नहीं समझ में आए हैं, बट हमें उनको समझना भी नहीं है। हमें अपने काम की चीज याद रखनी है, वो ये है कि ये बोल्ट्जमैन अवार्ड मिला है किसको? हमारे Deepak dhar साहब को। इंडिया के लिए डेफिनेटली ये एक बहुत गर्व की बात है। ठीक है भाई, इससे पहले ये award K G Wilson, R Kubo, Amy Fisher, R J Baxter, बहुत सारे और लोगों को मिल चुका है। मैं आपको एक बात बता दूं, इस अवार्ड को मिलने की एक एलिजिबिलिटी है, आपको नोबेल प्राइज नहीं मिला होना चाहिए। अगर आपको फिजिक्स का नोबेल प्राइज मिल गया तो आपको बोल्ट्जमैन अवार्ड नहीं मिलेगा। हालांकि जिनको जिनको बोल्ट्जमैन अवार्ड मिला है उनमें से बहुत सारे लोगों को बाद में नोबेल प्राइज भी मिला है। जीएस पेपर थ्री में न्यूज काम आएगी। अगली न्यूज है, चाइना ने अपनी मिलिट्री स्पेंडिंग को 7.1% से बढ़ा दिया है। जी हाँ, आगे आने वाले साल में चाइना की मिलिट्री स्पेंडिंग 7.1% से बढ़ेगी और जीडीपी ग्रोथ का टारगेट इन्होंने रखा है 5.5%। तो चाइना ने बोला है कि वो 230 बिलियन डॉलर्स खत्म करेंगे अपनी मिलिट्री स्पेंडिंग पे, लगभग 1.45 ट्रिलियन युआन। अगर इंडिया से कंपेयर किया जाए तो इंडिया ने अनाउंस किया है 70 बिलियन डॉलर की डिफेंस स्पेंडिंग। तो 70 बिलियन डॉलर हमारा और चाइना का 230 बिलियन डॉलर, लगभग 3 गुने से भी ज्यादा। तो ये ओवरऑल यहाँ पे चाइना का टारगेट है। इकोनॉमी फ्रंट पे चाइना ने पहले 6% ग्रोथ का टारगेट रखा था, अब 5.5% का रख रहे हैं। इनकी इकोनॉमी पिछले साल 8.1% से बढ़ी है, लेकिन लास्ट क्वार्टर में केवल 4% बढ़ी है। चाइना का टारगेट है कि 2022 में 11 मिलियन नई जॉब्स ये पैदा करेंगे। ओवरऑल चाइना के सामने इंटरनेशनल हेड्स पे काफी चैलेंजेस हैं। यूएस इनको डायरेक्ट चैलेंज देता है। ताइवान स्ट्रेट में अक्सर कर यूएस के वॉरशिप वगैरह घूमते रहते हैं। East China Sea, South China Sea में रिकॉनेसेंस मिशन करता है यूएस। इसको लेके चाइना अक्सर उसको धमकियां भी देता रहता है। फिर यूएस ने quadrilateral security dialogue Japan, India, Australia के साथ मिलकर चाइना के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश की है।
चाइना का टारगेट है कि ये अपने मिलिट्री को, अपने नेवी को और अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को मॉडर्नाइज करेंगे, 2049 तक यूएस के लेवल के बराबर लेके जाएंगे, जब पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना को बने हुए 100 साल हो जाएंगे। GS paper 2 international use और effect of policies of other countries over India में न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का नीचे दिया हुआ है। Have a great day, good bye, ध्यान रखिए अपना।